बच्चों बच्चों, आज हम पाठ आठ, टपके का डर, भाषा अभ्यास का कार्य करेंगे। हमने इसमें प्रश्न नंबर छः, सात तक कर लिए थे, सात तक कर लिए थे, जिसमें हमने विलोम शब्द, विराम चिन्ह, पर्यायवाची शब्द और अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, यानी कि वाक्यांश के लिए एक शब्द जो है वो कार्य किया था, जिसके बारे में हमने जाना। हमें समझ में भी आया कि इस पर्यायवाची शब्द को हम और क्या कहते हैं, वाक्यांश के लिए एक शब्द को और क्या कहते हैं, और इसी तरह से हमने विराम चिन्हों के बारे में ज्ञान प्राप्त किया। तो आगे चलिए, आज हम आगे का पेज नंबर ट्वेंटी एट करते हैं। तो सब बच्चे निकालें प्रश्न नंबर आठ, प्रश्न की तरफ ध्यान देंगे। निम्नलिखित जातिवाचक संज्ञाओं के व्यक्तिवाचक रूप लिखिए। जातिवाचक संज्ञाओं के व्यक्तिवाचक रूप लिखने हैं, है ना। कि जाति कौन सी है, जानवर है, और व्यक्तिवाचक रूप कौन सा है उनके, कि जानवरों में कौन कौन आ रहा है, उनके नाम जैसे जानवर में शेर, हाथी, है ना, ऐसे हमने बताने। तो इसी प्रकार से हम लिखेंगे कि जाति जहाँ पर जातिवाचक यानी कि जहाँ पर किसी विशेष जाति का बोध हो। परिभाषा सुन लीजिए, ध्यान दिए दें आप कि जातिवाचक संज्ञा किसे बोलते हैं, कि जहाँ पर जाति विशेष का बोध हो उसे हम जातिवाचक संज्ञा कहेंगे। कि व्यक्तिवाचक क्या है, कि उसके व्यक्ति यानी कि चरित्र के बारे में, व्यक्ति के बारे में पता चले, उसको हम व्यक्तिवाचक। अब जैसे जानवर जो है, हमारी जाति क्या है, जानवर है, है ना, और जाति क्या है, महिला है, पुरुष है, सब्जी है, यह क्या है, जातिवाचक। और इसके हमने एक व्यक्तिवाचक रूप लिखना है। तो अब हमने यहाँ पे उदाहरण में जैसे दिया हुआ है शेर, हाथी, जानवर के नीचे लिखा हुआ है शेर, हाथी, आप कुछ और भी लिख सकते हैं। शेर की जगह आप लिख सकते हैं कुत्ता, बिल्ली, ठीक है ना, कुत्ता, शेर, ऐसे भी लिख सकते हैं। तो इसी प्रकार से नेक्स्ट आ जाइए महिला। महिला में हम किसी भी महिला का नाम बता सकते हैं, जैसे कि गीता है, कामिनी यहाँ पे लिखा है, लेकिन आप स्नेही लिख सकते हो, रानी लिख सकते हो, पूजा लिख सकते हो। महिला, किसी भी महिला का दो के नाम बताने आपने, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है पुरुष। पुरुष क्या है कि पुरुष में कौन आ जाता है, सुनील, प्रशांत, यहाँ पे कोई भी नाम दे सकते हैं आप, मोहन, राजेश, पिंकी, है ना, आशु, कोई भी नाम जो है, जो पुरुष का नाम है वो हमने दो यहाँ पर लिखने हैं। वो जाति पता चल जाती है कि कौन है ये। नेक्स्ट आता है व्यक्ति का पता चल जाएगा, व्यक्ति विशेष का पता चलेगा। नेक्स्ट आता है सब्जी। अब सब्जी क्या है यहाँ पर? जाति है, बता रहे हैं सब्जी जो है जाति है। जाति का हमने व्यक्तिवाचक बताना है कि सब्जी कौन सी है, भिंडी है, बैंगन है, काली तोरी है, घिया है, कद्दू है या टमाटर है, तो वो हमने क्या बताया, उसका व्यक्तिवाचक रूप बता दिया कि सब्जी कौन सी है उसके बारे में बताया। तो इस प्रकार से हमें क्या पता चला कि व्यक्तिवाचक जो है वो जातिवाचक में आ जाता है। जातिवाचक संज्ञा का एक भेद है, ठीक है ना। व्यक्तिवाचक, जातिवाचक में किसी जाति का विशेष का बोध हो रहा है, जैसे जानवर है, महिला है, पुरुष है, सब्जी है, है ना, पेड़ है, तो ये सब जाति हैं, जाति के बारे में बता रहे हैं। अगर मैं कह देती हूँ मेरी जाति जी मैं ठाकुर हूँ, लेकिन आगे गोत्र हमारे अलग अलग है, नाम जो है जैसे बिंदल, जिंदल, सिंगला, ऐसे अग्रवाल मैंने कह दिया, तो अग्रवाल तो हमारी जाति होगी, लेकिन उसकी व्यक्तिगत क्या है, व्यक्तिवाचक क्या है कि मैंने कहा कि सिंगला हूँ मैं, मित्तल हूँ, बिंदल हूँ, तो ये क्या है, व्यक्तिवाचक है। तो इसी प्रकार से यहाँ पर, यहाँ पर भी ये जाति बताई गई है और जातियों के फिर जो है उसके भेदों में व्यक्तिवाचक जो है जाति का को बताया गया है। तो आपको समझ आ गई इस बारे में कि आपने जातिवाचक संज्ञावाचक का ये एक आपका भेद है। जातिवाचक, जातिवाचक के भी आगे भेद है, व्यक्तिवाचक, ठीक है ना, तो उसके बारे में बताया गया। अब नेक्स्ट आ जाइए प्रश्न नंबर नौ, निम्नलिखित शब्दों के दो दो विशेषण लिखिए। आप विशेषण किसे कहते हैं? विशेषण किसे कहते हैं आपको बताया था पहले, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता को बताते हैं उसे विशेषण कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम, संज्ञा क्या है? नाम, व्यक्ति, स्थान, वस्तु को हम संज्ञा कह देते हैं, ठीक है ना। और विशेषण क्या है? जो संज्ञा की या सर्वनाम की। सर्वनाम क्या है? यह, वह, तुम, ये तो नहीं हम लगाएँगे यहाँ पर, यहाँ पर तो कुछ नहीं लिखा हुआ, यहाँ पर तो संज्ञा शब्द दिया हुआ है। संज्ञा शब्द की हमने विशेषता बतानी है, गुण दोष बताने हैं उसके, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर शेर दिया हुआ है, इस बच्चे ने लिखा कि शेर कैसा होता है, उसकी विशेषता क्या है? खूंखार होता है, ताकतवर होता है। शेर की विशेषताएं बतानी है ना, गुण बताने हैं कि शेर कैसा है, ताकतवर है और खूंखार है, तो ये दोनों उसकी विशेषताएं हैं। नेक्स्ट है झोंपड़ी, ख, झोंपड़ी कैसी है? त्रिकोण है, कच्ची है, है ना, टूटी फूटी है, ये सारे सारी क्या है, विशेषताएँ हैं। आप कोई भी विशेषता लिख सकते हो। झोंपड़ी टूटी फूटी भी हो सकती है, छोटी भी हो सकती है, त्रिकोण भी हो सकती है, कच्ची भी हो सकती है, झोंपड़ी जो है घास फूस की भी हो सकती है। तो ये घास फूस, कच्ची, त्रिकोण और छोटी, ये सब क्या है, झोंपड़ी की विशेषता है। झोंपड़ी क्या है, संज्ञा शब्द है। संज्ञा की विशेषता क्या बता रहे हैं, त्रिकोण, कच्ची, बड़ी, छोटी, ये सब जो है आपकी विशेषताएँ हैं। इसी तरह से नेक्स्ट आता है ग, जंगल। जंगल कैसा है, घना है जंगल, विशाल है, बड़ा है, भयानक घना है, भयानक है, है ना। तो कुछ भी हम विशेषता लगा सकते हैं। घने से हमें पता चल रहा है कि काफ़ी घना है, उसकी विशेषता है जंगल की। विशाल है, बहुत बड़ा है, है ना, तो ये भी जंगल की विशेषता है। नेक्स्ट आता है घ, इसमें आता है कुम्हार। कुम्हार कैसा है, मेहनती है, ईमानदार है। मेहनती और ईमानदार हमने लगाया, इसके अलावा भी हम कह सकते हैं कि दयालु है, समझदार है, है ना, ये उसकी हम विशेषता बता सकते हैं कुम्हार के। हमने यहाँ पे ईमानदार बताया है और मेहनती बताया, तो आप इसकी दोनों की जगह आप अपने शब्द भी लिख सकते हैं कि कुम्हार जो है बड़ा समझदार है, सुशील है, दयालु है, है ना। कुम्हार की कोई भी विशेषता कर सकते हैं, मेहनती है, समझदार है, है ना। तो इस प्रकार से हम उसके बारे में उसकी विशेषता बता सकते हैं। नेक्स्ट आता है ना पुत्र। पुत्र कैसा है, समझदार है, सुशील है। या पुत्र जो है बड़ा है, समझदार है और झगड़ालू है, तो आप कुछ भी विशेषता लिखते हो, पॉजिटिव में भी हो सकती है विशेषता और नेगेटिव में भी हो सकती है। वैसे जहाँ तक हो शब्दों का ऐसे इस्तेमाल कीजिए जो कि पॉजिटिव शब्दों, अच्छे शब्दों का इस्तेमाल कीजिए। तो आपको अब पता चल गया कि विशेषण शब्द क्या है, कि विशेषण शब्द क्या है कि जो संज्ञा शब्दों की या संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता को बताते हैं, उनको हम विशेषण कहते हैं। संज्ञा शब्द कौन से हैं, नाम वाले शब्दों को हम संज्ञा शब्द कहते हैं। जितने भी नाम है, जैसे शेर, झोंपड़ी, जंगल, कुम्हार, पुत्र, ये सब नाम है, तो इसको नाम वाले शब्दों को हम क्या बोलेंगे, संज्ञा शब्द। और जो इसकी विशेषता बता रहे हैं उनको हम गुण या दोष बता रहे हैं, उनको हम विशेषण शब्द कहते हैं। हो गया क्लियर। अब आ जाइए प्रश्न नंबर दस। नीचे दी गई शब्द सीढ़ियों को चित्रों की सहायता से पूरा कीजिए। अब ये चित्र देखिए, आप ध्यानपूर्वक चित्र को देखें, आप देख रहे हो चित्र, है ना। और चित्रों को देखने के बाद हमने इस पहेली को पूरा करना है। अब ये चित्र हमने अच्छी तरह से देख लिए, एक बार इसको हमने चित्रों की सहायता से इस सीढ़ी को भी देखा, कि जो है क्या क्या है इसमें, नाम कैसे कैसे बनी हुई है। तो अब हम इसको करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पहली सीढ़ी ले लेते हैं। इसमें माँ लिखा हुआ है, ना लिखा हुआ है। तो यहाँ पर क्या चीज़ है? मकान। तो मकान के लिए क्या बन जाएगा? म, का, न, मकान। बन गया मकान। अब इसका ही जो है शब्द दो दिए हुए हैं, ब, डैश, न। और ये क्या चीज़ है? बटन। तो क्या बन जाएगा बटन का? ट, बटन। हो गया क्लियर? अब इधर का देखिए शब्द, ब लिखा हुआ है और न लिखा हुआ है। ये क्या है? बहना। बहना है। ह को हमने ब डैश ना बहना। ठीक है? तो नेक्स्ट आता है हमारा प डैश ना। ये क्या कर रहा है? पढ़ रहा है। तो क्या आएगा? पढ़ना पढ़ना। नेक्स्ट है ये देखिए, इसको हमने प और डैश ग, ये क्या बन गया? पलंग। ल ल हमने यहाँ से लिखा, डाला, यहाँ पे पलंग बन गया, पलंग पलंग। और ऐसे ही प डैश ग, क्या बन जाएगा ये? पतंग। क्या शब्द बन जाएगा? पतंग। पतंग पतंग। हो गया ये ये सीढ़ी कंप्लीट होगी आपकी इस साइड की। ये चित्रों की सहायता से हमने जो है शब्दों को लिख लिया। अब नेक्स्ट आ जाइए, इसमें जो है चित्र आपने ये देखे, अब इधर की सीढ़ी को कंप्लीट करते हैं। नमक, ये देखिए नमक, ये नमकदानी है ना, नमक, नमक बन गया। स डैश क, ये क्या है? सड़क। क्या है ये? सड़क। अब स भी है, क भी है, स डैश क, यहाँ पर क्या है? ये क्या है? सबक सिखा रहे हैं इसको, है ना? तो क्या है? सबक। क्या बन जाएगा? सबक। अब नेक्स्ट है पा डैश क, ये क्या चीज़ है? पालक। क्या बन गया ये शब्द? पालक। फिर आगे पा डैश की, ये क्या है? पालकी। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा ये? पालकी। क्या बन गया? पालकी। हो गया क्लियर। अब लास्ट वाला है खी, खी डैश की, ये क्या है?
खिड़की। तो हमने क्या लगाया? खिड़की, खिड़की। हो गया? तो इस प्रकार से हमने ये दोनों जो खाली स्थान थे, खाली स्थान वाली सीढ़ी थी, इसको हमने चित्र की सहायता से पूरा किया। और हमें समझ भी आ गया जल्दी से कि ये कौन से शब्द जो है बनते हैं। तो इस यहाँ पर जो है पहला बन रहा है मकान, बटन, पहनना, बहना, पढ़ना, पलंग, पतंग। तो एक ये सीढ़ी बन गई, दूसरी सीढ़ी में क्या है? नमक, सड़क, सबक, पालक, पालकी और ये खिड़की। तो आपने देखा कि दो दो जो है शब्द दिए हुए हैं, बीच का शब्द नहीं है, वो हमने चित्र की सहायता से उसको पूरा करके जो है शब्द बनाना है। तो हमने उसको शब्द को बनाया चित्र की सहायता से। तो इस प्रकार से हमारी ये चित्र की सहायता से बनी हुई सीढ़ी की ये सीढ़ी को हमने चित्रों की सहायता से पूरा किया। तो ये आपको समझ आ गई सब बच्चों को। नेक्स्ट आ जाइए। नेक्स्ट है ये चित्र देखो पहले आप सब बच्चे। ये चित्र है, बारिश का मौसम है, बारिश आ रही है। कोई बच्चा जो है बारिश में छाता लेके जा रहा है, कोई बच्चा जो है सिर के ऊपर टाट लपेटा हुआ है, किसी ने वृक्ष के नीचे बैठ गया, कोई नाव चला रहा है, मेंढक चल रहे हैं पानी में, है ना, और बादल गरज रहे हैं और तेज बारिश आ रही है। तो अब क्या है प्रश्न, क्या है प्रश्न को समझेंगे। दिए गए दृश्य के आधार पर अनुच्छेद लिखिए। अब मैंने आपको बताया था कि अनुच्छेद क्या होता है, निबंध से छोटा, उसको अनुच्छेद कहते हैं हम, है ना। तो हमने ये सारे चित्र के द्वारा एक अनुच्छेद रूप में लिखना है। आप पहले यहाँ पे बताएँगे, हम यहाँ पे बच्चे का जो लिखा हुआ है वो पढ़ लेते हैं और फिर थोड़ा सा अपने आप बनाने की कोशिश करेंगे। प्रस्तुत, प्रस्तुत का अर्थ क्या होता है कि यह दृश्य सावन के महीने का है, सावन के यानी कि बरसात के महीने का है। आसमान में घनघोर बादल छाए हुए हैं, घनघोर होते हैं बहुत काले काले बादल छाए हुए हैं और मूसलाधार बारिश हो रही है, मूसलाधार बहुत तेज़ बारिश हो रही है। कोई छाता लिए तो कोई टाट ओढ़े घर की ओर जा रहे हैं, जा रहा है। ये देखो कोई घर की तरफ आ रहा है, कोई छाता लेके जा रहा है, है ना।
बच्चे वर्षा का मज़ा ले रहे हैं। ये देखो बच्चे मज़ा ले रहे हैं बारिश का, है ना? कोई बारिश से बचने के लिए पेड़ के नीचे खड़ा हो गया, ये खड़ा हो गया नीचे। तो कोई अपनी खिड़की से बारिश के दृश्य का आनंद उठा रहा है। ये खिड़की में से देखो, ये सब खिड़की में से देख रहा है, ये बारिश का आनंद उठा रहा है। तो कोई अपनी खिड़की से बारिश का दृश्य का आनंद उठा रहा है। चारों तरफ़ अच्छी बारिश के कारण उल्लास का वातावरण है। उल्लास होता है खुशी का, है ना, कि बारिश अच्छी बारिश के कारण चारों तरफ़ क्या है, उल्लास का, खुशी का वातावरण है, माहौल है। वातावरण को बोलेंगे माहौल है। तो इस प्रकार से इस बच्चे ने लिखा। आप भी कोशिश करें कि या तो ये भी लिख सकते हैं या इसके अतिरिक्त और बातें आप जोड़ना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं। और इसको लिखने के बाद आप जो है इसकी तरफ़ ऐसे ही और चित्र को देखकर ऐसे ही अनुच्छेद बनाने की अभ्यास करना, ताकि आपको अभ्यास लिखने में आसानी हो जाए। तो यहाँ पर जो है आज आपका ये पाठ समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे, कल तक के लिए नमस्कार बच्चों।